सबी पत्रकार बंदूओं को नमश्कार प्रभुस्री राम के नाम पर भाजपा नेताओं के द्वारा की गई चंदा चोरी में हर दिन नया खुलासा हो रहा है हर दिन नई जानकारी मिल रही है और इस देश और दुनिया में रहने वाले करोणों हिंदूओं की आस्था के साथ किस प्रकार से खिलवार किया गया है इसका पूरा सच सामने आ चुका है अब भारती जनता पार्टी के नेताओं को अपना चेहरा काला कर लेना चाहिए प्रभुस्री राम के मंदिर के नाम पे घोटा ला उनकी जमीन खरीद में घोटा ला आज अगर मंदिन निर्मान में विलंब का सबसे प्रमुख कारण कोई है तो भारती जनता पार्टी के नेताओं की चंदा चोरी अगर आज भारती जनता पार्टी के नेताओं की चंदा चोरी की वज़ा से ट्रस्ट के चंदा चोरी की वज़ा से प्रभुस्री राम के मंदिन निर्मान में रोक लगी है तो इसके लिए देश के करोणो राम भक्त बीजेपी के नेताओं से जवाब मांग रहे हैं आठ दिन हो गया भ्रस्टाचारियों के विरुद्ध कोई अफाई आर नहीं कोई जाच नहीं मेरे विरुद्ध कह रहे थे कि मान हानी का मुकदमा करेंगे अभी तक कोई मानी हानी का मुकदमा नहीं मैं पूछना चाहता हूँ इन चंदा चोरों के खिलाफ कारवाई होगी की नहीं होगी आप देश के संतों की भावनाओं के साथ महंतों की भावनाओं के साथ संक्राचारी की भावनाओं के साथ खिलवाण कर रहे हैं कल हमने देखा कि किस तरह से आयोध्या में संतों ने मीटिंग की वहाँ पर एक स्वामी दिलीब दास जी थे वो भावख हो गए प्रभूसरी राम जन्भूम के निर्माण में प्रभूसरी राम एक बालक हैं। और हम अपने राम को मा की तरह मानते हैं। जैसे एक मा अपने बच्चे की सेवा करती है, मंता करती है, स्नेह करती है। उसी प्रकार से राम के भक्त, राम के प्रती भाव ना रखते हैं, भाव रखते हैं, प्रेम रखते हैं, स्नेह रखते हैं। यह संत का कथन है। और बीजेपी के नेता क्या कर रहे हैं, मैंने आपको बताया, कि किस प्रकार से बीस लाख की जमीन, एक करोण में बेच दी जाती है, राम जनम भूमी ट्रस्ट को। यह जमीन जो बीस लाख में खरीदी गई, बीजेपी नेता, भाजपा के मेयर, रिसी केस, उपाध्याय के भांजे, दीप नरायन के द्वारा बीस लाख में खरीद कर, धाई करोण में बेच दी गई, और जब कल आचार्य देवेंद प्रशाद जी से पूछा गया, तो उन्होंने कहा, कि मैंने तो प्रभुसरी राम के मंदिर के लिए जमीन दी थी, यह जमीन तो नजूल की है, मेरे पास तो एडियम, संतोस, कुमार सिंग और मेयर आए थी, उन्होंने भाजपा के मेयर का नाम लिया, भाजपा का मेयर, आचार देवेंद प्रशाद जी के पास जाता है, उनसे जमीन लेता है प्रभुसरी राम के मंदिर के नाम पर, वो बीस लाख रुपए में जमीन दे देते हैं, और उसी जमीन को मेयर का भांजा धाई करून रुपए में बेच देता है, नजूल की जमीन, तो जिलाधिकारी को भी गिरफतार करना चाहिए, क् नजूल की जमीन तो फ्री होल्ड होनी चाहिए, इसमें राजस्व की चोरी हुई है, ब्रस्टाचार हुआ है, उस एडियम संतोस सिंग को भी गिरफतार करना चाहिए, उससे भी पूस्ताच होनी चाहिए, क्योंकि इसमें राजस्व की चोरी हुई है, नजूल की जमीन फ् भकते हैं देखिए आप ये माता जी सावित्री देवी जी ने एक जमीन अपने पौत्र को दान में दी एक पैसे ने लिया उसका दान में दिया अपने पौत्र को दीप नरायन को जो बीजेपी के नेता का भांजा है दान में दी हुई जमीन को एक करोन रुपए में दीप नरायन ने बीजेपी नेता के भांजे ने ट्रस्ट को बेच दी दादी से मिली हुई दान में जमीन और बिग गई ट्रस्ट को एक करोण रुपए में यह देखिए पूरे कागजाद और हर जगहां आपको एक नाम जरूर मिलेगा क्या नाम है वो अब तो रट गया होगा आप लोगों को क्या नाम है अनिल कुमार ट्रस्ट के सदस्ट अनिल कुमार हर जमीन के खरीद में गवा है यह प्रभुसरी राम का मंदिर नहीं बनवा रहे हैं यह तहसील में बैठकर जमाइन की दलाली खा रहे हैं हर जमीन में यह दान की जमीन एक करोण में बेच दी बीजेपी के नेता ने और इसमें भी गवा अनिल कुमार मिश्रा और इसमें भी गवा जो बीस लाग की धाई करोण में भी की उसमें भी गवा अनिल कुमार मिश्रा ट्रस्ट के सम्माननी यह आदर्नी यह सदस्ट ये ढाई करोन में जो विकी 20 लाख रुपए की जमीन इसमें भी गवा अनिल कुमार मिश्रा और अनिल कुमार मिश्रा कोई सामान ने वेक्ती नहीं है अनिल कुमार मिश्रा को देश के प्रधान मंतरी आदनी नरेंदर मोदी जी ने प्रवस्री राम का मंदिर बनवाने के लिए ट्रस्ट का सदस्ते बनाया और ये क्या कर रहे हैं आप देखते जाईए ये हैं इनका असली चेहरा और आज मैं आपको दिखाता हूँ दो और जमीन है एक जमीन है ब्रज मोहंदास जी की ये जमीन तेईस मैई दोहजार इकीस को स्री राम जनम भूमी ट्रस्ट चम्पत रायजी को बेची गई और इस जमीन की मालियत बानुबे लाख रुपए है लेकिन ये जमीन छे गुना से ज्यादा अदाम पे किस को बेच दी गई ट्रस्ट को बेच दी गई पांच करोन साथ लाख रुपए में बानुबे लाख के मालियत की जमीन पांच करोन साथ लाख रुपए में ट्रस्ट को बेज दी गई दीप नारायन को मालियत से सस्ती जमीन मिल जाती है बीजेपी के नेता को मालियत से सस्ती जमीन मिल जाती है और वही बीजेपी का नेता Trust को 4 गुना, 6 गुना, 12 गुना, 13 गुना महेंगे में जमीन बेच रहा है BJP के नेता चंदा चोरी नहीं कर रहे हैं तो क्या कर रहे है BJP के नेताओं को देश के और दुनिया के करोणों हिंदूँँँ से हाथ जोड़कर माफी मांगनी चाहिए और सारा पैसा इन से वसूला जाना चाहिए इन से गरिफतारी होनी चाहिए और इसमें एक और खतरनाग बात हुई है वो खतरनाग बात क्या है आपको जनना बहुत जरूरी है 23 मईए को ये जमीन खरी दी गई अचाहे एक चीज़ और बाताना बूल गया हो तो ख mentioning हर जमीन के बारे में आपको बताना पड़ेगा इसमें भी गवा है निल کमार मिस्ठा इसमें भी गवा है निल कमार मिस्ठा ये जो 92 लाख की जमीन 5 करौब और 60 लाख में भिकी कि इसमें भी गवा है निलकुमार मिश्रा ये ट्रस्ट के सम्मानी सदस से इनको प्रदान मंत्री जी ने जिम्मेदारी दी थी प्रभुस्री राम का मंदिर बनाने के लिए और ये जमीन की दलाली खा रहे हैं बीजेपी नेताओं के साथ मिलकर और इसमें खतरनात बात ये है कि जिस ब्रज मोहंदास जी ने ये जमीन बेची है 23 माई को उनके विरुद्ध मजिस्टेट की कोट ने कहा है कि गाटा संख्या 82 यानि लगभग 380 वर्ग मीटर जमीन यानि करीब करीब एक करोण तिरपन लाख की जमीन जो इनकी है ही नहीं निरस्थ हो चुकी है वो इनो ने ट्रस्थ को बेच दी समझ पा रहे हैं आपके घोटाला समझ पा रहे हैं इनकी जमीन निरस्थ हो गई है मार्च के महीने में और मई के महीने में वही गाटा संख्या ये बेच रहे हैं ट्रस्थ को कितने लागत की जमीन करीब करीब एक करोण तिरपन लाख रूपए के लागत की जमीए और अनिल कुमार मिश्टा जी को देश के आदरनी प्रधान मंत्री जी ने कहा हम आपको ट्रस्ट का सदस्ट बनाते हैं प्रभुसरी राम का मंदिर बनाने के लिए लेकिन अनिल कुमार मिश्टा जुड़ गए अपना आलिसान घर बनाने में देखिए आप आयोध्या में एक मात्र घर है जिनके घर में लिफ्ट लगी हुई है ये होमोपेथिक के छोटी सी दुकान चलाते हैं डाक्तर हैं ये इनका घर चला दो भाई ये लिफ्ट का पूरा हिसाब किताब इनको प्रभुस्री राम का मंदिर बनाने के जिम्मेदारी दी गई है ये अपने आली सान घर बना रहे है और अब मैं आपको बयान सुनाता हूँ आचार्य देवेंद प्रशाद जी का जिन्होंने साफत और पर कहा कि ये जमीन हमने तो आपके तो हमसे मिले नहीं हमसे तीस लाइक में लिए लिए जासा बढा रहे है और ड्रस्ट को ये धनी जो है धाय कोड़ाई ती आपके तो हमसे नहीं कोड़ा है अप से सुनाधत है तो बिद कि धाय कोड़ा ए तो प्रुब्हे बश्क की नाव से लिखाएंगे गया है। नजूल की तुपी है। इसमें अफर्णते हैं, जो ही हमको मिलता है बहुत है। आक प्रुब्हें नहीं महारे में दिलता है तुर्स्क उतने मिल जाए हैं हमारे गया। लेकिन उत्रा था तो हमको उसे साथ देना चाहिए जी तुछ नहीं नहीं आपको बताएगी ट्रस के दर्स के महाँ नहीं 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 आपको लगा कि वो अधिक्रत है किसी आपने इसलिए ट्रस के नाम को ही दिया है अब जो आपके देखा होगा पिछला वस्ला इसलिए पहले एक आरोग लगा था ता राम दला से जुड़े मामले सामने आ रहे हैं क्या है भक्ति को तुछ देखिए इस उन्हें सप्रकार से लोगा रहा है आपिस्ट थो यहांज हो जए जएगा देखिए जटा लेंगे हैं पिछले मामले में घरफ की दरम अब आपके पारिशा का दूख किसी मोई नहीं करना चाहिए एक तासा को क्यों यह करना चाहिए और इसमें कहीं क्यों है तो देखिए इन्हों ने साफथ तो पर कहा कि इन्होंने ट्रस्ट की जरूरत जानिके प्रवसरी राम के मंदिर की जरूरत जानिके बीस लाख रूपे में जमीन दी नजूल की जमीन थी और उसको धाई करोन में कैसे बेज़ दिया गया बीजेपी का मेयर इनके पास आया था रिसी के सुपाध्या इनके पास आये थे और कैसे बेज़ दिया किसी को नहीं तो ये पूरी सच्चाई है आपका कोई प्रस नहों तो पूछ लेजे इसके बाद देखें उनका दिखाया जा चुका है कि फरवरी में उनको पार्टी से निकाल दिया गया लेकिन मैं फिर भी कहता हूं जो बात मैं कह रहा हूं वो कम से कम बीजेपी के नेताओं को भी कहनी चाहिए मैं इतनी अपेक्षा करता हूं और मैं यह कह रहा हूं कि मेरे विरुध जितने भी आरोप लगें उसकी गहनता से जाच होनी चाहिए मेरे विरुध जितने भी प्रकार के आरोप लगें उसकी गहनता से जाच होनी चाहिए योगी जी की पुलिस यहां है मोदी जी की पुलिस केंदर में है और गहनता से जाच करके जो दूसरे मामलों में कारवाई होती है उससे सक्स सजा मुझे मिलनी चाहिए मैं हाज जोड़के बीजेपी के नेताओं से कह रहा हूँ इतना कम से कम बोल दो इतना ही बोल दो कि मंदिर का ब्रस्टाचार जो सामने आया है मंदिर के जमीन के घोटाले में जो ब्रस्टाचार सामने आया है उसकी इमानदारी से जाच होनी चाहिए और जो दोसी है उनको सजा मिलनी चाहिए मैं तो कह रहा हूँ मुझे जितने भी जो भी आरोप अब तक लगते हूं जिसने जिसने भी लगाया हो उसकी पूरी गहनता से गंभीरता से गहराई से जाच होनी चाहिए और मुझे सक्से सजा मिलनी चाहिए चंपतराई जी का दिखाया तो था कि पांच करोण पांच करोण अस्ती लाख रुपए में ये जमीन इन्होंने खरीदी है ब्रज मोहंदास जी से जिसकी मालियत बानवे लाख है तो मेरा ये कहना है कि भई सब को सस्ट बीजेपी के नेताओं को तो मालियत से सस्टे में मिल जा रही है जमीन अट्रस्ट वालों को छे गुना साथ गुना दाम में मिल रही है और बताईए जो जमीन गाटा संख्या निरस्ट हो चुका है उसको भी तुम एक करोण तिर पनलाख रुपए उसमें खर्च करके खरीद रहे है तो ये क्या है ये और अभी तक आठ दिन हो गया करवा ही कुछ क्यूं नहीं हो रही है ये मैंने बताया मैंने तो एक एक कागज के तसाद बताया है सारी चीजें इसकी जांच होनी चाहिए मैं तो कह रहा हूँ जल्द से जल्द मंदिर बनना चाहिए देड़ वर्स में जो भाजपाई प्रभुस्री राम के मंदिर का नियू नहीं डाल सके उनको कम से कम ये बोलने का हक नहीं है कि मंदिर निरमार में मैं रोड़ा डाल रहा हूँ मैं तो कह रहा हूँ जल्द से जल्द मंदिर बनना चाहिए जल्द से जल्द मंदिर बनना चाहिए और मंदिर निर्मार में अगर कोई रोडा है तो भाजपाईयों की चंदा चोरी रोडा है ये मैं कह रहा हूँ इसको आन रिकार्ड लिख लिया जाए मैं बार बार कह रहा हूं मंदिर का निर्मार जल्द से जल्द होना चाहिए और कुछ साथियों की आज जॉइनिंग है मैं दो मिनट समय आपका और चाहूंगा बहमूली समय आपका और चाहूंगा अजीत जी आईए न गोधी मीडिया न विरोधी मीडिया न इसकी मीडिया न उसकी मीडिया हम हैं जनता की मीडिया जनज्वार जनज्वार की हर खबर को जन जन तक पहुँचाने के लिए फेस्बूक पेज को फॉलो करें सेयर करें झाल